हलो, मेरा नाम है संदेश और मुझे फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है और पढ़ाई में भी मैं क्लास में सबसे आगे हूँ मुझे पापा की साथ मस्ती करना बहुत पसंद है और मम्मी संदेश, आप सरो बेटा मम्मी हमारा बहुत खयाल रखती है नमस्ते अंकल अरे टिंकू, आओ भी आज क्या नया लाए हो ये देखे अंकल, आज मैं नया फोन लाया हूँ ये है टिंकू बहिया, हमारी पड़ोसी टिंकू बहिया बहुत टैक सेवी है मुझे कम्प्यूटर सिखाते हैं क्या तुम देखना चाहोगे संदेश अरे वा भाया, नया लापटॉप, मुझे भी देखना है ये तो बहुत ही अच्छा है हाँ, भाया, भाया याप क्या कर रहे हो भाया छोड़ो मुझे, मुझे अच्छा नहीं लग रहा भाया, भाया प्लीज क्या हुआ संदेश बेटा, तुम इतने चुपके हो चलना संदेश, खेलने चलते हैं नहीं आज, मेरा मन नहीं है संदेश बेटा, क्या हुआ बेटा, तुम आज भी स्कूल नहीं गए और ये क्या, तुमने दूद भी नहीं पिया देखो, अगर कोई बात है, तुम मुझे बताओ मेरा प्यारा भाई, अपनी दीदी को तो बता ही सकता है न दीदी, दीदी वो, वो, वो टिंकु भाईया मेरी एक फ्रेंड है समायरा, कुछ दिन पहले शहर में उसने इस परश का एक कारकरम किया था, शायद वो जांते होगी हलो बच्चों, हलो दीदी अच्छा ये बताओ, किस किस को पपी के साथ खेलना पसंद है मैं मैं, मुझे भी, मुझे भी आपने देखा होगा, जब आप उसे सर पर हाथ लगाते हो, या सहलाते हो, तो उसे कैसा लगता है ठीक, उसी तरह, जब कोई हमें प्यार से या अपने पन से चूता है, जिससे हमें अच्छा लगे, तो वह सुरक्षत इसपाश कहलाता है और जब कोई हमें इस गलत तरीके से चूता है, कि हमें बुरा या अजीब लगता है, तो हमें कैसे पता लगेगा हमारे शरीर में चार ऐसी टच्मिनों जगे होती है, जहां कोई बिना वजे ना हमें छो सकता है, और ना ही हम किसी को छो सकते है मू, छाती, दोनों पैरों के बीच में आगे की और, और पीछे कमर के नीचे इन चार जगव पर हमें कोई नहीं छो सकता अगर हमें कोई इन चार जगव पर छोता है, तो वो बैट टच है, और इससे हमारे दिमाग में टच की घंटी बजनी चाहिए दिमाग की घंटी बजेगी? हाँ, जैसे अगर मैं आपको आपके मन पसंद खाने की चीज की जगव जो आपको पसंद नहीं है, ऐसी चीज दे दूँ तो आपके मुह में टेस्ट की घंटी बजेगी अगर में आपके सौंग की जगए शूर यानि नॉइस सुनाओ तो आपके कान में टच की घंटी बजेगी और गर्म कढ़ाई और नर्म टैडी बियर को छूने पर उंगली में टच की घंटी बजेगी जब इन सब की घंटी हमें बचती हैं तो हमें बैट टच की घंटी भी बचनी चाहिए हर टच पास आकर किया जाए ये ज़रूरी नहीं है अगर कुई हमें हमारे कपड़े उतारने पर मजबूर करे या हमारे सामने अपने निजी जगों को हाथ लगाए अपने मॉबाइल, टैबलेट, कम्प्यूटर, लेप्टॉप पर कोई गंदी चीज दिखाता है या भेशता है तो वो भी बैट टच है अगर कोई ऐसा करे तो हमें बचना कैसे है? तो ठीक उस पापी की तरह जोर से चिलाओ, नो या नहीं या व्यक्ति से दूर तुरंत किसे सुरक्षित स्थान पर भाग जाओ और किसी ऐसे व्यक्ति को बताओ, जिस पर तुम्हें सबसे ज़्यादा भरोसा हो और तब तक बताना है, जब तक आपके बड़े आपकी बात ना सुन ले और ध्यान रखे कि बुरा इस पर्ष लड़के यानि बॉइस के साथ भी हो सकता है और ज़रूरी नहीं कि बुरा इस पर्ष करने वाला आदमी यानि मेल ही हो ये किसी फीमेल यानि महिला से भी आ सकता है और ये भी जरूरी नहीं कि बुरा इसपाइश कोई अजनबी यानि स्ट्रेंजर ही करे ये हमारे किसी जान पहचान वाला, कोई पड़ोसी या रिष्टेदार भी कर सकता है पर अब हम क्या करें? अगर फिर भी समस्या का समाधान नहीं मिल पाए तो दस नौ आठ पर कॉल करें और दोशी को सजा दिलाएं याद रखें नौ गो टेल